So, Hello Oster, कैसे हो आप सब दो? So, इस आज जो है की देख रहे हो आप मेरे हाथ में All New Apache RTR 160 4B यह जो है इसका Special Edition नहीं है जो Special Edition जिसके अंदर Orange Color में वील्स अगर है फिर Red Color आप बोल सकते हो तो वो Variant यह नहीं है यह जो है Regular Variant है जिसके अंदर कुछ छोटे-मोटे Changes किये हैं ज्यादा इसमें Changes नहीं किये हैं जो Main Changes अब हो जो है इसके Top Model में है उसकी वीडियो में लेके आऊँगा है दोनों comparison भी लेके आऊँगा तो फिलाल जो हम बात करते हैं इस Regular Model के बारे में जो कि आपको एक कात तची कीमत में मिल जाता है सबसे पहले में स्कौन कर लेता हूं तो फ्रेंट हेड्राइट जो है बिल्कुल से में जैसे टॉप मोडल में है जैसे की देख सकते हो यह डियारल जो है इसकी काफी अच्छी है बिल्कुल वैसे आपको दिखेगी जैसे BMW की GS310 वगरा में FBG310 वगरा में देखने को मिलती है तो बिल्कुल वैसे DRL इसके अंदर दी गई है और देखने में अच्छी लग रही है पहले से पहले जो को उपर आती थी वो यार बिल्कुल चीप क्वाल्टिक दिखती थी बट यह जो है न काफी प्रिमियम लग रही है तो इसमें जो सबसे पहला चेंज यह किया गया है उसके बाद मेरी बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है टायर्स वो ही है सिंगल चैनल ABS डिस्क ब्रेक फ्रेंट में वो सब कुछ सेम है फ्रेंट में जो है आपको यह टेलिसकोपिक सस्पेंसल यह भी वो है जो पहले नहीं लूँँ आपका एंड उसके पहले दिखा दूँ जो अपना इंजिन का अओल है वो भी स्वाइक के अंदर मिलता है जो कि काफियादा प्रीमियम लगता है और अपाचे में जो स्टार्टिंग से यह चीज़ा में देखने को मिलती आ रही है इंजिन से में कोई 17bhp क जो है पावर देता है तो इंजन में कोई छेड़ानी यहां पर नहीं की गई है अभी आप सोच रहेंगे इसमें तो ओल्ड वाला इमिटर कंसोल है मतलब सब कुछ होई तो आपको बता दू ओल्ड वाला नहीं है दिखने में बिल्कुल वैसा ही लेकिन इसमें चेंज किया जो कि आप यहां पर देख सकते हो अर्बन लिखा हुआ रहा है तो यहां पर आपको बटन मिलता है मोड का मोड जैसे आप क्लिक करोगे तो मोड यहां पर चेंज हो जाए जैसे स्पोर्ट्स में गई अभी यह जो है रेन मोड यह जो है अर्बन मोड तो तीन राइडिं पर हावर की जो है यह शो कर रहा है आई डोंट नूट क्या है यह तो जो भी है बताना आप यह जो और मिटर तो यह कुछ सारी इंफोमिशन जो आपको देता है तो सिंपल सा है वही बस राइडिंग मोड अगर एड़ कर दिये है उसके बाद में सारे कंट्रोल अगर वही ह जो आप देख रहे हो इसीट का पूरा कंबिनेशन यह भी जो भी आपको ड्यूल टॉन में देखने मिलेगी इतनी खास नहीं आ रखिए देखो लगी कपड़ा जो इतना टाइट इसमें नहीं है तो श्याद कंफर्ट की विजए भी हो सकता है तो ज्यादा यहां पे कर दे मिल जाएगे और यहां पर आपको स्टीकर पीछे की साइड में कोई डिस्क नहीं है यह जो है ड्रम वेरियंट तो इसमें आपको कोई डिस्क नहीं मिलता जो टायर साइज है वो थोड़ा सा मेरे को पतला लग रहा है इसमें तो मैं देख लेता हूं क्या साइज है तो यह जो है तायर साइज मेरे को सही नहीं देख रहा है बाकि यहां पर आपको ड्यूवल बैरल एक जोस्ट में जाते है इसके साउंड आपको चेहां से मिल जाएगी तो भी जो है जो साउंड सुना देता हूंगा इस आपको मैं वन कच स्टार्ट तीछे इसके मिल जाएगा आपको स्टिकर मिल जाएगा तो यह इसका पुरा वोकरांड शोट में आपको बताया है चालता तो में इसको दस मिनिट की वीडियो बना देता पर क्या फायदा जो चीज़ आपको बता है वो चीज़ रिपीट करके फ्रेंट में जो टायर हो आपको में आपको 90 section का मिलता है बाकि मैं confirm कर लेता हूं तो 90 section का है 90 by 90 का और यहाँ पर जोई भी असरिंग आपको दिखरी होगी तो यह कुछ चीज़ है आपको इस और आपको इस बाइक में पहले मिलता आ रहा था तो बागे इस यह कुछ आज की वीडियो में जो प्राइसिंग करेंगे वह आपको स्क्रीन पर दिखरी होगी जो कि इसके एक्षोर में और प्राइस है तो वह आप चैप कर लेना बागे जिए कुछ आज की वीडियो में मिलते है नेक्स वीडियो में अब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम लाव यूल गाइस